Hello friends, welcome to A24 Knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे राष्ट्रीय पुस्तक न्यास Bharat National Book Trust India की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के बारे में, इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस के बारे में, साथ में फ्रेंड्स आप इसमें कैसे अप्लाई कर सकते हैं इसके बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो फ्रेंड्स NBT इंडिया द्वारा जो नोटिफिकेशन यहाँ पर इनवाइट की गई है उस पर चलने से पहले फ्रेंड्स अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, शेयर नहीं किया है, लाइक नहीं किया है तो please like, subscribe and share ज़रूर करें, जिससे फ्रेंड्स आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। बात करते हैं इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन की, जो कि फ्रेंड्स वेरियस पोस्ट के लिए यहां पर आपसे ऑफलाइन आवेदन इनवाइट किए गए हैं, जिसमें फ्रेंड्स जो स्टार्ट डेट है वो 15 जनवरी 2021 रहेगी और लास्ट डेट फ्रेंड्स इसमें अप्लाई करने की 15 फरवरी 2021 रखी गई है। तो फ्रेंड्स यहां पर जो वैकेंसी नोटिस है वो 13 पोस्ट के लिए निकाला गया है, जो कि डायरेक्ट रिक्रूटमेंट बेसिस पर आपका रहेगा और इसके लिए फ्रेंड्स डिटेल्स आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में jobrasta डॉट कॉम पर भी मिल जाएंगी। अगर आप एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। अब बात करते हैं वैकेंसी नोटिस के लिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो ये पोस्ट है, ये फ्रेंड्स यहाँ पर जो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट बेसिस रहेगा वो इसके हेड ऑफिस न्यू दिल्ली और जो रीजनल ऑफिस है कोलकाता, मुंबई एंड बेंगलुरु इसके लिए निकाला गया है। ऑल इंडिया वैकेंसी है, कोई भी इसमें आवेदन कर सकता है। Assistant director, assistant editor, production assistant, editorial assistant, accountant, senior stenographer, assistant librarian, junior translator, library assistant, junior artist या फिर ड्राइवर की वैकेंसी आपकी यहाँ पर रहेगी। तो फ्रेंड्स यहाँ पर इंपॉर्टेंट डेट्स आपको पता है, पोस्ट का नाम पता है और यहाँ पर वैकेंसीज की डिटेल्स आपको दी गई है, कितनी कितनी वैकेंसीज हैं, किस कैटेगरी में है, वो आप यहाँ चेक कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर अब बात करते हैं इसके डिटेल नोटिफिकेशन के लिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर नीचे आपको इसका वैकेंसी सर्कुलर मिलेगा। अब यहाँ पर सबसे पहले पोस्ट है आपके असिस्टेंट डायरेक्टर की, जिसमें फ्रेंड्स आपको पे मैट्रिक्स दिया गया है छप्पन हज़ार सौ से एक लाख पचहत्तर हज़ार पाँच सौ रुपये। दो पोस्ट है, पैंतीस साल आपका एज क्राइटेरिया रहेगा जो कि लास्ट डेट पर काउंट होगा। डिग्री आपके पास होनी चाहिए, इसके अलावा इंग्लिश और हिंदी में प्रोफेंसी होनी चाहिए। मिनिमम फाइव ईयर का एक्सपीरियंस आपसे रिलेवेंट डिसिप्लिन में मांगा गया है और अगर आपके पास डिप्लोमा है रिलेवेंट डिसिप्लिन या फील्ड में तो आपको एक्स्ट्रा प्रेफरेंस मिल जाएगी। इसके बाद फ्रेंड्स असिस्टेंट डायरेक्टर प्रोडक्शन में फ्रेंड्स एज क्राइटेरिया 35 साल रहेगा, बैचलर डिग्री और दो साल का यहाँ पर पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा जो कि बुक पब्लिशिंग में होना चाहिए, या फिर आपके पास यहाँ पर सीनियर सेकेंडरी जिसमें फ्रेंड्स आपके पास डिप्लोमा हो प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी में और सात साल का एक्सपीरियंस है तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। असिस्टेंट एडिटर में दो पोस्ट रहेंगी और यहाँ पर मास्टर डिग्री के साथ आपके पास प्रोफेंसी होनी चाहिए लैंग्वेज में, जो कि कन्नड़ और मराठी लैंग्वेज रहेगी और आपको फ्रेंड्स गुड नॉलेज होनी चाहिए लिटरेरी सीन में और इसके अलावा working knowledge English and Hindi में और पाँच साल का एक्सपीरियंस आपसे रिक्वायर्ड किया गया है। इसके बाद है फ्रेंड्स प्रोडक्शन असिस्टेंट की वैकेंसी। तो मैट्रिकुलेशन पास आउट होना जरूरी है और तीन साल का डिप्लोमा प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी में, या फिर फ्रेंड्स आपके पास डिग्री होनी चाहिए और दो साल का पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा होना चाहिए और यहाँ पर तीन साल का एक्सपीरियंस आपसे रिक्वायर्ड किया गया है।
एडिटोरियल असिस्टेंट में फ्रेंड्स तीन वैकेंसीज हैं, जिसमें बैचलर डिग्री साथ में स्पेसिफाइड लैंग्वेज में प्रोफेंसी, जिसमें इंग्लिश और हिंदी आपसे मांगी गई है और तीन साल का वर्किंग एक्सपीरियंस आपसे यहाँ पर रिक्वायर्ड किया गया है। अकाउंटेंट में डिग्री आपके पास होनी चाहिए, पाँच साल का एक्सपीरियंस अकाउंट्स या बुक कीपिंग में आपके पास होना चाहिए। सीनियर स्टेनोग्राफर में मैट्रिकुलेशन होना चाहिए, साथ में टाइपिंग स्पीड 120 वर्ड पर मिनट आपके पास इंग्लिश में, 100 वर्ड पर मिनट हिंदी में और 45 वर्ड पर मिनट आपके पास टाइपराइटिंग में होनी चाहिए। और आपके पास यहाँ पर नॉलेज होनी चाहिए, ट्रेनिंग आपने की हो word processing and secretariat practice में और ड्राफ्टिंग हैंडलिंग का आपको वर्क आता हो तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। असिस्टेंट में फ्रेंड्स यहाँ पर चार पोस्ट है, डिग्री और पाँच साल का एक्सपीरियंस आपसे यहाँ पर मांगा गया है। और लाइब्रेरियन में फ्रेंड्स तीस साल का एज क्राइटेरिया है, डिग्री लाइब्रेरी साइंस में और पाँच साल का एक्सपीरियंस यहाँ पर रिक्वायर्ड रहेगा। जूनियर ट्रांसलेटर में फ्रेंड्स मास्टर डिग्री आपसे यहाँ पर मांगी गई है और अगर आपके पास यहाँ पर डिग्री और डिप्लोमा है ट्रांसलेशन में तो आपको एक्स्ट्रा प्रेफरेंस मिल जाएगी यहाँ पर और आपसे पाँच साल का एक्सपीरियंस यहाँ पर रिक्वायर्ड किया गया है। इसके बाद है लाइब्रेरी असिस्टेंट, डिग्री और डिप्लोमा इन लाइब्रेरी साइंस और तीन साल का एक्सपीरियंस यहाँ पर रिक्वायर्ड है अप्लाई करने के लिए। जूनियर आर्टिस्ट की जो वैकेंसी है, मैट्रिकुलेशन मांगा गया है, साथ में एक साल का सर्टिफिकेट कोर्स आपसे मांगा गया है कॉमर्शियल या अप्लाइड आर्ट में और तीन साल का एक्सपीरियंस आपका रिक्वायर्ड रहेगा। ड्राइवर पोस्ट के लिए यहाँ पर तीन वैकेंसीज हैं जो कि हेडक्वार्टर दिल्ली में, बेंगलुरु में और मुंबई में आपकी पोस्टिंग होगी। 18 से 25 साल इस क्राइटेरिया है। क्लास आठवीं पास होना जरूरी है। हैवी ड्राइविंग कॉमर्शियल लाइसेंस आपके पास होना चाहिए। तीन साल का एक्सपीरियंस और नॉलेज होनी चाहिए आपको ऑटोमोबाइल मैकेनिज्म की, तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो ये वैकेंसीज हैं इसकी डिटेल्स मैंने आपको यहाँ बता दी है, जो कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहेगा। यहाँ पर आपको इसका फॉर्म मिलेगा जहाँ पर आपको आपकी फोटो लगानी है जो कि आप सेल्फ अटेस्टेड करेंगे। किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, एडवर्टाइजमेंट नंबर, डेट आप यहाँ मेंशन करेंगे, नाम आपको यहाँ पर देना है ब्लॉक लेटर्स में, फादर या हस्बैंड नेम देना है, डेट ऑफ बर्थ आपको देना है। इसके अलावा वर्ड्स में आपको डेट ऑफ बर्थ लिखनी होगी और क्लोजिंग डेट पर आपका एज कितना है वो आप यहाँ पर लिखेंगे। अगर आप एज में रिलैक्सेशन चाहते हैं तो यस या नो कर सकते हैं और किस कैटेगरी के अकॉर्डिंग चाहिए वो आप यहाँ बताएंगे, आपकी कैटेगरी बताएंगे, आपका रिलीजन आपको बताना है। इसके अलावा आपका एक्स सर्विसमैन है तो आप यस या नो कर सकते हैं, नेशनलिटी, आपका जेंडर, मैरिटल स्टेटस, ये फ्रेंड्स बेसिक जानकारी आप यहाँ पर फिल करेंगे। कौन कौन सी लैंग्वेज आपको आती है, लैंग्वेज नोन में आप यहाँ बताएंगे। इसके अलावा आपका कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस आपको देना है, परमानेंट एड्रेस देना है और आपका जो भी contact number and mail ID आप देंगे ये बिल्कुल एक्टिव होने चाहिए क्योंकि आगे की फर्दर इंफॉर्मेशन आपको इन पर ही मिलेगी। आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन टेंथ से आपको स्टार्ट करना है, tenth, twelfth, degree, graduation, diploma जो भी आपके पास है वो आप यहाँ पर डिटेल्स मेंशन कर सकते हैं। आपके पास कोई प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन है आप उसकी जानकारी प्रोवाइड करेंगे। आपके एक्सपीरियंस की जानकारी आपको यहाँ पर प्रोवाइड करनी है, अपने डिपार्टमेंट का नाम, आपकी पोस्ट का नाम, कब से कब तक आपने काम किया और क्या आप काम करते थे उस पोस्ट पर रहते हुए, ये आप यहाँ बताएंगे। शॉर्ट हैंड एंड टाइपिंग की स्पीड आप बताएंगे, कंप्यूटर की नॉलेज अगर आपके पास है आप उसकी जानकारी देंगे, डिमांड ड्राफ्ट की डिटेल आपको यहाँ पर प्रोवाइड करनी होगी। अब डिमांड ड्राफ्ट नंबर आपको डिमांड ड्राफ्ट में बनेगा, अब डिमांड ड्राफ्ट कितने का बनवाना है ये थोड़ी देर में हम बात करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको जो डॉक्यूमेंट्स है ये इंक्लोज करने होंगे एप्लीकेशन फॉर्म के साथ, जिसमें मार्कशीट है, आपका एज सर्टिफिकेट है तो आप टेन की मार्कशीट यहाँ यूज कर सकते हैं, experience certificate, caste certificate, EWS certificate और फ्रेंड्स पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ जो कि आप फ्रंट में एप्लीकेशन फॉर्म के साथ लगाएंगे। प्लेस, डेट और सिग्नेचर आपको यहाँ बेसिक ये फिल करना होगा। नीचे फ्रेंड्स यहाँ पर है डिटेल ऑफ एंक्लोजर, तो फ्रेंड्स आप यहाँ पर सीरियल नंबर देंगे और पेज नंबर देंगे और डिस्क्रिप्शन देंगे क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आप यहाँ पर सेंड कर रहे हैं, और इसके बाद इनको भी सेल्फ अटेस्टेड आप करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स नीचे आपको दिया गया है एम्प्लॉयर के लिए, अगर आप एम्प्लॉयर कैंडिडेट हैं तो आप यहाँ पर अपने जो एचओडी है, अपने हेड ऑफ डिपार्टमेंट है, वहाँ से आप सील लगवा सकते हैं और डिटेल्स को फिल करवा सकते हैं। नीचे टर्म्स एंड कंडीशन दी गई है, तो सबसे पहले फ्रेंड्स कंप्यूटर की नॉलेज आपको होनी चाहिए और यहाँ पर फ्रेंड्स जो रिटन टेस्ट होगा, ट्रेड टेस्ट होगा, वो फ्रेंड्स आपको आगे की जो फर्दर जो भी जानकारी होगी वो आपको आगे बता दी जाएगी। अब यहाँ पर फ्रेंड्स नीचे डिटेल्स दी गई हैं, जिसमें सबसे पहले आपको बताया गया है कि एज लिमिट में आपको छूट मिल जाएगी। अगर आप रिजर्व कैंडिडेट हैं तो आपको पाँच साल, आठ साल, दस साल की छूट मिल जाती है कैटेगरी के अकॉर्डिंग। इसके बाद यहाँ पर है प्रोबेशन पीरियड, तो दो साल का प्रोबेशन पीरियड रहेगा, उसके बाद ही आपकी यहाँ परमानेंट जॉब होगी। प्रोबेशन पीरियड एक तरह से ट्रेनिंग पीरियड आपका होता है। परमानेंट वैकेंसी है, कोई भी दिक्कत नहीं है। अगर आप एप्लीकेबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पर जिस एनवलप में आप इसको सेंड करेंगे उस पर application for the post of आपको लिखना होगा। साथ में फ्रेंड्स इस एड्रेस पर आपको सेंड करना है और आपको एक डीडी डिमांड ड्राफ्ट बनवाना होगा पाँच सौ रुपये का। और अगर आप यहाँ पर S C, S T, P H या एक्स सर्विसमैन है या जनरल ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट हैं तो आपको कोई भी डिमांड ड्राफ्ट बनवाने की जरूरत नहीं है, आपको कोई भी फीस देने की भी जरूरत नहीं है। जनरल ओबीसी के कैंडिडेट को यहाँ पर पाँच सौ रुपये डीडी बनवानी है, जो कि in favour of National Book Trust India payable at New Delhi के नाम से आप बनवाएंगे। और यहाँ पर फ्रेंड्स इस एड्रेस पर आप सेंड करेंगे इस फॉर्म को, इसके साथ आपके डॉक्यूमेंट्स आप लगाएंगे और सेंड कर देंगे दिए गए एड्रेस पर। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो जानकारी मैंने आपको प्रोवाइड की है National Book Trust की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के बारे में, तो फ्रेंड्स इससे रिलेटेड जानकारी आपको मिल जाएगी वीडियो डिस्क्रिप्शन में jobrasta डॉट कॉम पर। अगर आप एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last, thanks for watching.